तो फ्रेंड्स, मैं हूँ Seema. Seema ki Diary and blog में आप सबका वेलकम है। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है pake huye aam से। बहुत ही टेस्टी आज की रेसिपी है हमारी, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और सबको बहुत पसंद आने वाली है। बच्चे हों बड़े हों सभी को बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे हमने दो पके आम ले लिए हैं, उसको हमने धुल लिया है और धुल करके उसके हम छिलके निकाल लेंगे। देखिए हम इसके छिलके निकाल रहे हैं और छिलके निकाल करके जो इसके अंदर का पार्ट है इसको हम निकाल लेंगे, गुठली को नहीं लेंगे, बाकी जो अंदर का गूदा है इसके, इसको हम निकाल लेंगे। दोनों के, दोनों आम हमने छील लिया है और हमने ले लिया मिक्सर जार। इसमें जार में हम इसके अंदर के गूदे जितने भी हैं आम के उसको हम निकाल लेंगे और निकाल करके चाकू से हम सारा निकाल लेंगे। निकालने के बाद फिर हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। एक आम के हमने गूदे को निकाल लिया है, अब हम दूसरे वाले को भी निकाल लेंगे। जो दूसरा वाला आम है उसको भी हम ऐसे ही निकाल लेंगे और निकाल करके फिर हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध, फुल क्रीम का दूध है ये। देखिए इसमें मलाई भी है, क्योंकि जब मलाई रहेगी तो एकदम क्रीमी सा स्वाद आएगा, इसीलिए इसमें हम मलाई भी ले रहे हैं। और इसको अब हम अच्छे से पेस्ट तैयार कर लेंगे इसका। ये देखिए यहाँ पे हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम ले लिए हैं एक बाउल, उसमें हम इसका पेस्ट निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है, बहुत ही अच्छा कलर आया है और खाने में तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है सबको, सबको बहुत पसंद आने वाला है। देखिए कितना अच्छे से इसका पेस्ट तैयार हो गया है। तो अब हम चल रहे हैं आगे की प्रक्रिया की तरफ। ये देखिए, और अब हम इसमें डाल देंगे आधी कटोरी के लगभग है ये चावल का आटा। आप मैदा डालना चाहें तो मैदा भी डाल सकते हैं, हम यहाँ पे मैदा नहीं डाल रहे हैं, चावल का आटा डाल रहे हैं। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चम्मच की सहायता से, जिससे आटे का लम्स ना बने रहे कहीं पर, इसलिए अच्छे से मिक्स करना है चावल के आटे को। ये देखिए हम इसको अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। और जब तक हम मिक्स कर रहे हैं तब तक आप प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक कर दीजिए, न्यू होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक बहुत ज़रूर पहुँच जाए। यहाँ पे हमने दो चम्मच चीनी डाला है इसमें, क्योंकि आम भी मीठा होता है और दूध तो पड़ा ही है, दूध भी एकदम गाढ़ा दूध था। और हम इसमें डालेंगे दो चम्मच नारियल का लच्छा। आप बुरादा भी डालना चाहें तो बुरादा भी डाल सकते हैं, हम यहाँ पे नारियल का लच्छा ही डालेंगे। और जो भी ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहें तो उसको भी आप डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच मीठा सोडा। ये देखिए खाने वाला सोडा है ये, आधा चम्मच हमने मीठा सोडा डाल दिया। फिर एक चम्मच पानी डाल करके उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम हल्के हाथ से चलाते रहेंगे। अपने पेस्ट को, जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा है आम का, उसको हम हल्के हाथ से चलाते रहेंगे। देखिए कितना अच्छा पेस्ट बन करके तैयार हो गया है।
और फिर इसको हम ढक करके रख देंगे लगभग आधा घंटा के लिए। और यहाँ पर हमने काजू बादाम ले लिए हैं, इसको भी हमने काट लिया छोटे छोटे टुकड़ों में और काट करके फिर लगभग आधा घंटा हो गया है। अब इस, हम इसको मिला देंगे उसी पेस्ट में, ये जो हमने पेस्ट तैयार किया था उसी में हम इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लिए हम इसको और देखिए कितना अच्छा हमारा पेस्ट तैयार हो गया बन के, कितना अच्छा कलर है इसका और खाने में तो बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पे हमने दूध रख दिया है, आधा लीटर से ऊपर ही दूध है ये, इसको हम रख दिए उबलने के लिए और ये उबल रहा है। अब हम इसको रख देंगे दूसरे साइड गैस पर और इस साइड पर हम रखेंगे कढ़ाई, क्योंकि कढ़ाई में हम तब तक, ये देखिए कढ़ाई में हमने डाल दिया रिफाइंड ऑयल और एक साइड दूध उबल रहा है। जो दूध हमने रखा था भगोने में उबल रहा है। अब हम जब तेल गर्म हो गया है, अब हम इसको चम्मच की सहायता से डालते जाएंगे। आप चम्मच से डालना चाहें चम्मच से डालना या हाथ से डालना चाहें तो हाथ से भी डाल सकते हैं। और इसको जब एक साइड अच्छे से पक जाएगा तभी हमको पलटना है, ऐसे नहीं पलटना है। देखिए कितना अच्छा है, कितना सॉफ्ट, एकदम फूले फूले से मालपुए तैयार हो गए हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा है pake huye aam के मालपुए। आप इसको ऐसे ही खाना चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, हम इसको ऐसे ही नहीं खाएंगे। अभी देखिए आगे हम इसका बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छे से इसकी रेसिपी बनाने वाले हैं, तो उसको हम फिर खाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसको भी निकाल लिया है, जो भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। एकदम रसगुल्ले के जैसे गुलाब जामुन बनते हैं ना, काला जाम वाले, सेम वैसे ही लग रहा है। और अब हम इसको पूरा निकाल लिए हैं और फिर अब हम देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अंदर का देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कलर भी बहुत अच्छा फूला फूला है। और फिर से हमने रख दिया कढ़ाई गर्म होने के लिए। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम उसमें डाल दिए हैं दूध। वही दूध जो हमने गाढ़ा किया था वही दूध हम इसमें फिर से डाल दिए हैं कढ़ाई में। और हम यहाँ पर ले लिए हैं एक छोटी सी गिलास में हम लगभग थोड़ा सा दूध ले लिए, आधा गिलास के लगभग। और उसी में हम एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। और दूध हमारा लगभग उबल रहा है और अब हम इसमें कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे इसमें कहीं लम्स ना रहें, इसीलिए हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए दूध भी अच्छे से उबल रहा है। जो दूध हमने रखा है कढ़ाई में वो भी अच्छे से उबल रहा है। और अब हम दूध में डालेंगे चीनी। ये देखिए बहुत ही अच्छे से दूध उबल रहा है।
और अब हम इसमें डाल दिए हैं चीनी दूध में। दूध वैसे भी खूब गाढ़ा हो चुका था तो इसीलिए हम इसमें एक चम्मच चीनी डाले हैं। और देखिए गाढ़ा होते थे कितना कम हो गया है। और फिर अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने कस्टर्ड पाउडर मिक्स करके दूध रखा था, उसको हम डाल देंगे। और डालने के बाद इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चलाते रहेंगे। लगभग पाँच मिनट तक हम इसको चलाएँगे। और पाँच मिनट के बाद देखिए कितना अच्छा सा गाढ़ा हो जा रहा है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, बहुत ही टेस्टी होता है ये। और इसमें हमने डाल दिया था इलायची पाउडर आधा चम्मच के लगभग। आपको पसंद हो तो आप डालें, ना पसंद हो तो ना डालें। और जब एकदम से गाढ़ा हो जाएगा फिर हम इसमें जो हमने मालपुए बना करके रखे हैं उसको हम डाल देंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। ये देखिए थोड़ा गर्म पे ही हम, जो गर्म रहेगा दूध थोड़ा सा तभी हम डालेंगे मालपुए को, जिससे अच्छे से ये फूल जाते हैं और अंदर तक एकदम से जो ये दूध है उसको अंदर तक सोख लेते हैं। तो अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है, देखने से ही बहुत ही टेस्टी लगता है ये। कितना गाढ़ा दूध भी लग रहा है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बन कर के तैयार होता है। आम की एकदम से न्यू रेसिपी है ये। और देखिए यहाँ पे कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा। एकदम फूल भी गया है अच्छे से, गल गया है। अब थोड़ा सा हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे। ऐसे ही हम इसको जिसको खाना हो ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन हम इसको फ्रिज में रख दिए थे। लगभग एक घंटे के बाद हम फ्रिज से निकाले हैं। ठंडा ठंडा हमारा देखिए कितना अच्छा बन करके तैयार हो गया है। Malpua milk custard custard milk बहुत ही अच्छा बन करके तैयार हो गया है। पके आम का तो है ना एकदम से न्यू रेसिपी। अगर आपको वीडियोस अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा। न्यू होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल के लिए। अगर आप न्यू होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँच जाए। और प्लीज़ मेरे वीडियो को फुल वॉच करिएगा, कमेंट करिएगा कि आपको वीडियोस कैसा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। देखिए कितना अच्छा एकदम गल करके एकदम से रसगुल्ले की तरह बन करके तैयार हो गया है। तो है ना न्यू रेसिपी एकदम से, तो प्लीज़ फुल वॉच करिएगा, सब्सक्राइब करिए। Thank you.